शिष्ट मंदल के मानि सदश्यगन साथियों कोविड नाइंटीन महामारी ने पूरे विश्च के समक्ष एक अभूत पूर संकट उत्पन किया है इस महामारी के कारण अन्नी देशों की तरह हमारे देश में भी शर्मिक वर्ग और मध्यम वर्ग सबसे अधिक प्रभावित हुए हैं इसके कारण अर्थबस ताके अलग अलग शेत्रों में संकट उत्पन हुए हैं इस महामारी का सामना करने में हमने दो लक्षों अथार्थ जीवन बचाने और आजीवी का बचाने पर अपने प्रयासों को केंदिकत किया है मैं आज यहां उस भारत गनराज का प्रधीत कर रहा हूँ जहां लोक्तंत की हजारों वर्षों की गोरोशाली परंप्रा रही है इस 15 अगस को भारत ने आजादी के 75 साल में प्रिविश्च किया है हमारे विवित्तापूर्ण ससक्त लोक्तांतिक देश में हम इसे अमरत मोश्चों की रुप में मना रहे हैं कोविड महामारी के दोरान भी हमारी संसद ने अपने दायतों का निर्वन करते हुए चार एतियासिक लेबर लोग पारित्या जिससे रोजगार सरजन के लावा वेज स्युक्रिटी सोशल स्युक्रिटी एंजोब स्युक्रिटी को बड़ावा मिरा है इसके अंतरगात सरकार ने असंगटी शेत्र के शर्मीकों के कल्यान के लिए एक व्यापक इस शर्मीक प्रोटल पराम किया है इस प्रोटल में उन शर्मीकों का वेरिफाइड डाटा कलेट करने का प्रावदान है जिससे लगबाग 380 मिलियन शर्मीकों के लिए कल्यान कारी कारेम का बेतर किर्यानमन हो पाएगा इससे असंगटिस्षेट के मजदूरों तता एप्लिकेशन बैस शर्मीकों गिट एन प्लेट फार्म वर्कर को भी संगटिस्षेट की तरह पैंशान बीमा चिकिस्षा प्रोजिडेंट फंड जैसी सामाजिक सुर्क्षा मिल पाएगी देश की अर्थवेस्ता को मजबूत करने के लिए भारत सरकारदारा 420 मिलियन डोलर का विशेश पेकिस दिया गया है इसका मुख्यलाब रूरल एकोनोमी को मिलेगा ग्रामीन अर्थवेस्ता को सर्शक्त करने के लिए सेल्प एक ग्रूप में 67 मिलियन मैला सदश्य सक्रिता से काम कर रही है अर्थवेस्ता में रोजगार सर्जन के लिए MSME सेक्टर को सशक्त करना आउशक है इसके लिए वित्यावंटन पिछले वर्ष की तुर्णा में इस वर्ष दुगना किया है और 157 बिलियन रूपे का किया गया है हमारा उदेश एक आत्म निर्वत भारत के निर्मान का है जो वेश्चिक सप्लाई चेन के एक महत्पून हिस्से के रूप में अपना योगदान करेगा सरकार की सूशाशन अंपार्दश्यता निती के कारण भारत आज विश्च के टोफ हंड्रेड इज ऑफ डूइंग बिजनिस वाले देशों में आ गया है मुझे पुन विश्वास है आने वाले समय में भारत विश्च का टोफ इन्वेस्टमेंट डेस्टिनेशन होगा देश की आर्थिक बुन्याद को मजबूत करने के लिए नेशनल इन्फास्टेचर पाइपलाइन जेसी मत कांशी आधार बुद्ध योधनाय पराम्ड किये जिससे नहीं केवल एकोनोमी ग्रोथ बड़ेगी बलकी देश में बड़े प्यमाने पर रोजगार भी निर्माण होगा आपको यह सुनकर गर होगा कि भारत में पहली बार 430 मिलियन लोगों को सीधे बेंकिंग सिस्टम से जोड़ा गया है साथ ही आईश्मान भारत योजना के तर 165 मिलियन नागरिकों को निश्युर्ट स्वास्त सुधाएं प्रदान की गई है मेरा मानना है भईश्व में आने वाली वेश्चिक समश्याओं के समाधान के लिए पूरे विश्व को एक कुटम के रुक में मानकर हमें एक इंटीगेटेड एंग कोडिनेटर इस्टेटीजी बनानी होगी इससे सभी संसुदों का योगदान जरूरी है हमारी प्रात्मिक्ता यह होना चाहिए कि विकास की जो नीतिया बने वो सर समयवेशी हो सर इसपरसी हो सर व्यापी हो तता सर पोशक हो इस परकार तैयार की गई सुविचारित एंव समलमित नीतियों के विशे में अंतराश्टी मर्चों पर समाध एंव चर्चा होना चीए ताकि सामाजिक और आर्थिक न्याय पर आधारित, सूटेबल, सस्टेनिबल साजा रोड में तयार किया जा सका जिसके माध्ये से हम किसी भी वेश्चिक समश्चा का समाधान कर सकें, मुकाबला कर सकें मेरा G20 देशों की संसुन से आगर है कि हम सब अपने लिए और अपनी भावी पीडियों के लिए एक जुठ होकर किसी भी आबदा या चुनुतिव का मुकाबला सामुईक ताकि भावना से करें, ताकि हम एक बेतर भाईश्चा निर्मान कर सकें, धन्यवाद जाहिन